अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए आज अदालत उसे उसके पापों की सजा देगी, सारा देश ये चाहता है कि उसे सिर्फ और सिर्फ फासी सुनाई जाएं, क्योंकि उस जैसे मुझरिम का समाज में रहना आम नागरिकों के लिए दहशत का कारण है तो देखिए, प्लीज की वेंट प्रिथ्वी को लेकर आ चुकी है प्लीजी आप ए संजीन आरुख है जिसके एसे पूरा देश प्लीजे प्लीजे जी जंता है आपको फासी हो, आप अपनी पर गुनाई में कुछ अडिया चाहेंगे आप चुक क्यों है, बोलिये एमिरोज कपला, यल्दी हेलो, सर सर, मुझे तो लगता ये काम किसी समाज से होक्ता है जो शायद समाज से ऐसे खतरनाक मुझरिमों को हटाना चाता है और इस पृत्वी को वैसे कुछी घंटों में फासी की सजा समाने वाले थे तो फिर किसी ने इसका खून क्यों कर दिया? सर, शायद कोई ऐसा आदमी हो जिसकी पृत्वी से दुश्मनी हो और वो चाहता था कि पृत्वी को खुद मारे हाँ सर, जिन लड़कों को खून इस पृत्वी ने किया हो सकता है उन में से किस के परिवार वाले ने हो सकता है लुक्सर यह सब तो फॉरण से ग्लैब में पपचे देगा लेकिन सर, इतने सारे लोगों के बीच में गोली चलिये किसीने तो कुछ देखा ही होगा सर, हो सकता है मेडिया वालों के कैमरे में शायद कुछ कहद हो गया पुरभी एडि मेडिया वालों के कैमरा चेकरो बहुत साल का एक्सपीरियंस है मुझे सी एडि में तुम तेखना इस फुटेज में से मैं कुछ न कुछ तो सुराग जरूर ढूड निकालूंगा सर जब पृत्वी यहां पर पहुचा तब उसे गोली लगी विवाइन करो गोली लगते ही पृत्वी नीचे गिर पड़ा पृत्वी की मौत का दुख मुझे है लेकिन अफसोस अफसोस बिलकुल नहीं कितने मासुम लोगों की जान ली है उसने उसका तो यही हैश्रो होना था किसने किया हो गया यह आपको किसे पर शक है कोई भी कर सकता है पृत्वी के गुना स्विकार करने के बाद बहुत सारे धमकी बरे फोन आते थे जी तुमकी बरे फोन तो मुझे भी कई बार आ हैं जबतो मैंने पृत्वी का केस लिया आपने आते हैं यह जानते हुए कि पृत्वी एक होनी है आप उसका केस लड़ रहे तेकि हमारा सम्विदान हर मुजरिम को अपनी बात कहने का हक परदान करता है और वैसे भी पृत्वी तो मेरा बहुत पूराना दोस्टा सर्फ सर्फ फुटिज देखके तो लगता है कि गोली सामने किसी बिल्डिंग से चलाई गई गोली अगर सामने किसी बिल्डिंग से चलाई गई है तो कोई ना कोई सुराग जरूर मिलेगा वहां से जर कोई सामने किसी बिल्डिंग से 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 कर दो कर दो कर दो कर दो दर का यह कैमिरा दो हो डावा कर दो कि अज़े एज आज ज़ा आजसानूम की गोली के बारे में कुछ पता चला अब वस्त, मेरा शक एक दम स्वे निकला यह गोली बहुती शक्ति चाली है बहुत हाई कैलिबर के 7.62 mm की गोली है 7.62 mm? तो फिर गोली जरूर किसी दाइफल से ही चनी है हाँ सर, जरूर कोई स्नाइपर होगा हाँ, मैं बताता हूँ बस, आईए के देखो बस जिस तेजी से यह गोली इसके शरीर के अंदर गुसी है उसे देख करके लगता है कि गोली लगभग 80 फिट की उचाई से और 200 मीटर की दूरी से चलाई गई है तो फिर गोली जरूर किसी शार्प शूटर ने चलाई है शार्प शूटर ने कौन से गन से चलिए सर, गोली ड्रागन ओफ राइफल से चलाई गई है ड्रागन ओफ राइफल ड्रागन ओफ राइफल तो अकसर पुलीस वाले या फिर आर्मी वाले इस्सेमाल करते हैं तो फिर तो किसी ने गन गैर कानोनी डंग से खरी दी होगे आँ पुरवी गैर कानोनी डंग से ही खरी दी गई है ये राइफल गैर खानों नी टंक से रज़त पता लगा किसने बेची ये राइफल और किसने खरी दी किसने खरी दी और पुर्वी अभिजित को फोन कर और कहो कि जेल से पता लगाएं कि क्या पृत्वी का किसी और के साथ वहाँ पर जगडा हुआ था क्या और हम पता लगाएंगे इस कोर्ट के सामने इसी कौन से बिल्डिंग है दो सो मीटर की दूरी पर जहां से ये गोली चली है प्रित्वी आपकी जेल में पिछले दो साल से था उसका प्येवियर कैसा था I mean किसी कहदी से उसका कोई लडाई जगडा नो सर उसे तो किसी से ज्यादा बात करना पसंद भी नहीं था और नाहीं जेल के दूसरे कैदी उससे बात करना चाहते थे ऐसा क्यों? बहुत ही बेरहमी से कतल किये थे उसने और उसकी आखों में कोई पच्टावा भी नहीं था अजीब बात है जो कैदी खुद फांसी पे चड़ने वाला हो कोई इसका फोन क्यों करना चाहेगा यह तो विनोध है ना? डॉक्टर को बुला यह जल्दी कैसे वा यह सर है? सर यह तो अभी अच्छा खासा ख़ड़ा था और अच्छानक गिर के तडपने लगा सर विनोध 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 सल्यी आठी है टोट्स अब तेखेज़ए सभी ए कुछ कहना चाहरागा क्या कहना चाहत हो विनोध विनोध सॉरी और लिच्ड़ रे तो मर चुका है वोट देखें इसके लगता है जायर दिया गया इसे सब आस पास की सारी बिल्डिंग्स चेक करें कुछ नहीं मिला बस यह अकरी बिल्डिंग बाकी है देखते हैं यहां कुछ बता चलता है कि है यहां कुछ बाच्मनी नहीं मादेखते है सर एक सोड़ा है यहां सर यहां बिल्कुल यहां बिल्कुल ड्यूटी पर सोता है अच्छ बारिश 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 यहां C.I.D. के बारिश C.I.D. आप C.I.D. यूटी पर खर्राटे लगाते हो किसी के पैसे मिलते है तुम्हें माप करना साब वो डवस्रिप करता हो ना असलिए आँख लग गए थी तो फिर आज सुबह भी आँख लग गई होगी दस साड़े दस बजे क्यों नहीं साब दब तुम्हें चाय पीने गया था यह चाय पीने जाता है डूटी पर सोता है लेकिन डूटी नहीं करता है न डूटी कब करते हो साब बाकी टाइम में डूटी करता हूँ वो यह मन लगा कि साब तो बहुत बताओ वाँ उस फ्लैट में वोट के सामने, कौन रहता, किसका फ्लेट है वो? वो तो राकिश साब का फ्लेट है राकिश, राकिश है गर पर अभी रोज सोभी आट बजी चले जाते हैं, लेकिन आज दिखे ही नहीं कैसे दिखेंगे, तुम तो सो रहे थे नहीं मेडम, उस समय तुम जाग रहा था, वो तो गलती से आँख लग गई जाओ, जाओ वहाँ जाकर ट्यूटी करो और सोना माथ, खिली जाओ, जाओ कोई दर्वाजा क्यों नहीं खोल रहा है सर, वाच्च में तो कह रहा था कि उसने सुबह से राकेश को कहीं आते जाते देखा ने फिर उससे तो घर पे ही होना चाहिए हाँ देयर से कुछ सीखे हो सर तो पता सर लगता नहीं घर में कोई है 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 गर में कोई तो है हुँ श्रया उस सरफ जाओ सर निकल निकल मेरे साथ मेरे साथ मेरे सकति जाओ गप्रामत है, हम लोग से यहीं से क्या है? इसका मिमारा है इसके सिर पर देखो, पता हूँ कैसे गवाई इसका हाँ? सुबह सुबह कोई मेरे घर में गुशा है मुझे बेहुश करके यहाँ बांध गया कौन था वो? देखा तुमे उसे? यहीं बुशने मास कि बेंडे काता लियाम, लियाम मुझे समान सब हाँ शया वानी प्रादेश हाँ शया? कुश मेला क्या? हाँ सर क्या? बेट के नीचे गोली का शयल मिला है गोली का शयल? इस बेट के नीचे? सर छी लगता यह वही शयल होगा जो प्रुथवी को लगा है ओ खुश परुश तो यह प्रुश शब्वा जड़बाई नहीं लोज लेकरत सब येस येस श्रिया गोली यहीं से चली है राकेश एक बात बताओ और कुछ याद है तुम्हें उस आदमी के बारे में कोई खास बात नहीं सर ऐसी कोई खास बात तो नहीं है फिर नहीं याद करो कोई साड़े पांच फिट लंबा हुगा अहां और वजन मेरे जितना ही मगर मगर? मगर क्या? उसके जूते मकमरी वेलवेट जैसे थे ब्राउन कलर के सर इतने लंबे-लंबे जूते थे उसके मकमरी वेलवेट जैसे चमड़े के ब्राउन कलर के जूते मतलब जरूर स्वेड लेदर की जूते हैं एंकल हाई अबर पक्की है न? वह सर जितने भी ट्यार कानों नी हथियार आते हैं सब की डिलिया ही होती है दोलो तुम लो इधर क्या कर रहे हो अजी बच्चे हैं दिवाली के लिए पठाके खरीद में आए हैं ए पठाके का दोकान नी दार चल पुट अट्राइकनोफ स्नाइपर राइफल मिलेगी आने दो पप्पू वोन लोग हैं चला अथियार खरीद में आपा पहले दो कभी देखा नहीं तो नई हो गया इस दंदे में नहीं हाँ हाँ एक एक साल हुआया मैं भी अचा ठीक है इतने ड्राइगनो स्नाइपर राइफल्स नहीं तुमें एक दो तीन बारा क्या बारा तड़ाई लड़ने जा रहे हैं क्या तुमसे मतलब दाम देंगे एक का पांच लाग बारा का साथ लाग चलो दस लाग डिसकाउंट दिया तुमें पचास लाग में आपका काम हो जाएगा हम हम कैसे मालने की तुम्हारा माल सही है कोटा ने कोटे सिक्के रखने का शोक मुझे नहीं है अभी कुछी दिन पहले बेची है क्या मक्खन की तरह चलती है जाब ट्राई करो किसे किसे बेची तुम्हे वो गन इसे तुम्हें क्या लेना देना लेना देना है C.I.D. किसे बता दे किसने खरीबी भी ड्रागन और स्नाइपर राइफल और न और भी तरीके आते हैं हमें सच अगलवाने के किसे बातने ज्ड़ाईफल किसे वे दो एक मिली कब है दूख लगाई चाहत को दो अचाहत को अचाहत को बताओ, वह था वह जैसे तुम्ने ड्रागण ओफ स्नाइपर राइफल बेची थी नहीं सर्द में कुछ नहीं जानता शर्द में एक दाड़ी मुचहोगाल आपी था सर्द इसने एक काला चश्मा और एक टोपी लगा रखे थी, सर्थ लेकिन हाँ, उसने बातों बातों में एक बात कई दी कि ये उसकी फेवरी ट्राइफल है और इसी से उसकी जान बची थी, सर्थ इसका मतलब कोई पुराना फॉजी आया था बेज बदल के मताबिक विनोथ की मौत जाहर से होई है हाँ पर है कौन ये खुनी है जिसने पहले पृत्वी को मारा और अब विनोथ को सर ये रहा पृत्वी का पहले का रेकॉर्ड सर पृत्वी ने अनुष्का नाम की एक लड़की का खुन किया था जिसके पिता आर्मी में थे, लेफटनेंट करनल विजय कुमार. लेफटनेंट करनल विजय कुमार. लेफटनेंट करनल विजय कुमार. Sir, तो बहुत आलीशान है. महर कोई है क्योंनी? महर चका. विजय कुमार. विजय कुमारा खेल कुम हो गया. विजय कुमार कुमार. विजय कुमार. विजय कुमार. झारेगा सवाद टेबल पर ये मिला है मैंने प्रित्वी को मार के अपनी बेटी की मौत का बदला ले लिया और अब मेरे जीने का कोई और मकसद नहीं है इसलिए मैं अपनी जान ले रहा हूँ उमीद है कि उपर जाके एक बार फिर अपनी बेटी से मिल पाऊंगा सर अंदर से ये राइफल और प्राउड शूस मिलें जो प्रित्वी के खुनी ने पहने थे ठीक है एविदेंस बॉस में डाल दो और एम्बूलेंस को फोन का ये सर सर एक बात समझ में ले अगर विजे ने प्रित्वी को मार के खुदकुशी कर ले तो फिर विनोत का क्या? उसे किसने मारा? वो सकता है प्रित्वी की मौत और विनोत की मौत का अपस में कुछ लेना देना होई ना और ये भी हो सकता है कि विजे की मौत आत्मत्या नहीं बलकि खुण है खुण? हाँ बंकच यह आत्मत्या नहीं है यह खून है यह सुसाइट का नाटा खूनी ने हमें गुमरा करने के लिए किया है वो कैसे सर एक मिट अंदर हाँ यह सारी फोटो द्यान से देखो इन फोटोस में तुम्हें कोई खास बात नजर आ रही है हाँ सर इन सारी फोटोस में तो विजे है विजे तो है उसके अनाबा सब विजे खब्बू है लेफ्ट हैंडे सर वो क्रिकेट भी लेफ्ट हैंड से खेल रहा है पैन भी उसे लेफ्ट हैंड में पगड़ा है और गन भी लेफ्ट हैंड में करेक्ट ऐगर यह अपने सारे काम बाएं हाथ से करता था तो आत्मत्यया दाय हाथ से क्यों करेगा गंदाय हाथ में पकटी है इसने मतलब साफ है खुर्णी ने इसका खुर्ण करने के बाद इसके हाथ में गंडग थी वो राइफल, ब्राउन जूते, आत्मात्या वाली चिट्टी सब जान बूच के डखे गए हमारी आँखों में धूल जोगने के लिए पहले पुर्थवी को मारा कोर्ट के बाहर गोली चलाकर फिर मारा विनोत को जेल के अंदर जहर देकर रभ मारा विजय को और दिखाया इस यह से के विजय ने आत्मात्या की है बड़ा चालाक समझता ही अपने आपको तो सर, उनी को पता नहीं है के उसका पाला एसीबी प्रद्यूमन से बड़ा है तुमने दिया हुआ काम किया? विजय के पून एकोट चेक किया है? अहा सर, उसकी मौट से एक दिन पहले ना उसे किसी ने बहुत सारे फोन किये थे किसने? पता नहीं सर, क्यों? चुकिए खाचा काट से किये थे सर तो क्या हुआ? सर, वो काड ना आउटो सर्वेस है सर, सर पिछले कुछ दुनों में विजय ने अपने अकाउंट से काफी सारे पैसे ट्रांसफर किये थे किसे ट्रांसफर किये थे? सर, जर्मिनी के एक बैंक में सर किसी योको रेका के नाम पर और फिर वहाँ से वो सारे पैसे रश्या के एक बैंक अकाउंट में ट्रांसफर वे और वहाँ से कहीं और एक एक कदम फूक फूक के डाल रहा है ये लेकिन एक गल्दी गर बैठा सब वो क्या? वो कहते है ना सारी खुदाई एक तरफ जोरुगा भाई एक तरफ ये देखिये सर ये पृत्वी की वाइफ का एक भाई है गौतम वो भी विजय के साथ आर्मी में था ये उनकी फोटो है गौतम? ये सर ये गौतम कई सालों से कर्जों में डूबा हुआ था लेकिन पिछले ही हफते उसने ना केवल सारा कर्ज उता रहा है बालकि पानीपत नगर में एक फ्लैट भी खरीदा है अच्छा पृत्वी के जोरु का भाई गौतम जोरु का भाई गौतम पता लगाना पड़ेगा इस गौतम के घर में ऐसा कौन सा बादल है बारिश कर रहा है धन की बारिश धन की गौतम तो पृत्वी और विनोट के लौक अप के दिखवाल आप करते थे जी सर कैसी बनती थी दोनों के बीच में कुछ बात बात करते थे आपस में हासाब वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे और पृत्वी तो पूरी जेल के अंदर सिर्फ और सिर्फ बिनोट से ही बाते किया करता था अच्छा अम दोनों के बारे में कोई कोई खास बात जो आप हमें बताना चाहते हूं अब आएगा मजा अब वो है कहाँ वो ओफिस के अंदर ही है अब यो शोर मचा रहे हो रात होगी चलो सोजाओ आँ चलो सोते है एक रात पहले दोनों बहुत खुश थे और आपस में खुब हंस रहे थे किस बागते है अब ये तो मुझे नहीं मालूम लेकिन हाँ अखबार देख देख के हस रहे थे अखबार का वो अखबार है आपके पास जी हाँ जरा लाईए जी सर उस अखबार में ऐसे क्या होगा जिसे पढ़के वो लोग हस रहे थे होगी क्यों इनके फायदे की खबर होगी जिसे पढ़के वो लोग खुछ हो रहे थे ये लिजे और सर वो कुछ बोल भी रहे थे क्या क्या बोल रहे थे सर ऑफिस के अंदर है ऑफिस के अंदर ऐसा कुछ बोल रहे थे आफिस के अंदर तुछ है? आज सर्थ किस आफिस की बात कर रहा होगा वो? कहीं अपने आफिस में तो कुछ छुपानी रखा इसने? किस आफिस में आफिस में आफिस में कुछ आपकी हेल्प कर देता हूँ शुपचा वही खड़े रहे हैं हमेरे चाहिए आम खुद डून लेंगे नेकल इसको शिफ्ट करो यह डूनने में मदद करते आफ हमारी? सर मुझे क्या पता है कि परतुई सार ने अलमारी के पीछे एक और अलमारी बना रखी है परता है परता है अठीश परता है स्क्राइब धिए परता है अधिए फोर्तोस अधिए पेपर की कटिंग ये अखबार की कटिंग तो 12 साल पुराने एक पुलिस केस की है गरजापुर में ड्रक्स पेशने वालों और पुलिस के बीच मुटभेड शूट आउट में साथ ड्रक्स पेशने वाले मारे गए सरहोनों पृत्वी का इस केस से कोई ना कोई संबन दाए सरूर होगा निकल और ना इतनी पुरानी न्यूसपेपर कटिंग वो इतना संभाल की क्यों रखता लेकिन सर ये फोटो इन तीन फोटो में कौन है इसका जवाब हमें गौतम देगा योगि विजाय ने उसी को पैसे दिये थे प्रत्वी को मारने के लिए जोचो दोस्तोम जी थे खिवे मेंाब हम्किन पुप्रोघू यह अधार नहीं जागू क्यों गवतम जी भाग रहे थे हैं हमसे कोई भाग नहीं सकता समझे क्यों गुथवी को तुमने ही मारा ना गोली चला कर राइफल से इस सर मैं पिटवी को क्यों मारूगा सर दस लाख रुपियों के लिए जो तुमने विजा इसे लिए थे हाँ सर यह बास सही है मैंने विजाए से दस लाख रुपिय लिए थे इसी काम के लिए लेकिन सर मैंने पिर्टवी को नहीं मारा है सर क्या सबूत है तुम्हारे पास कि तुमने खून नहीं किया मैडम मैं गोली नहीं चला सकता क्योंकि मेरा हाथ खराब है यह देखी यह देखी सर अच्छा क्या हो दुमारे हाद में पिछले साल एक रोड एक्सिडेंट में मेरा हाथ खराब हो गया यह देखी सर सर मैं एक गिलास पानी नहीं उठा सकता तो भारी राइफल कहां से उठा सकता हूं सर आप चाहे तो इसके मेडिकल रिपोर्ट भी देख सकते हैं आप अपने डॉक्टर से भी दिखवा सकते हैं इन तीनों को जानते हो नहीं सर मैं इन तीनों को नहीं जानता हूं सर सच बोल रहे हैं? हाँ सिर्ड, मैं सच बोल रहे हैं सिर्ड नहीं जानते हो ठीक है तो अब हम इन तीनों की कुंडली लिखेंगे सर इस बारा साल पुराने केस का इन मौतों से क्या संबंद है मेरे तो कुछ पल्ले ही नहीं पड़ रहा है हैं पंकरश, कनेक्षन है कनेक्षन हैं इन मौतों का पुठवी के साथ परना पुठवी थना पुराना अगबार क्यू संभल के रखता सब पुलिस रेकार्ड्स में लिखा है कि इन चारों में से एक मुझरूम पुलिस का खबरि बन गया था और उसने अपने सारी सजा माफ करवाने के लिए अपने पूरे ग्यां की जानकारी पुलिस को दे दी और इसी की मदद से पुलिस ने इसके ग्यां को ख़तम कर दिया एक मिनट एक मिनट एक मिनट ये चेहरा पुर्वी इस चेहरे को स्कैन करो पता नहीं को मुझे इसे लग रहा है कि इस चेहरे को मैंने कहीं देखा है स्कैन करो पुर्वी इसके बाल बड़े हैं गम करो ये चिन चिन पर नितुरा मास चड़ा पुर्वी इसे थोड़ा गोरा बना आप आई को ये तो पुर्थवी है हाँ सर इसका मतलब ये पहले डर्ग सा बिस्निस करता था हाँ पंकरश इसमें गुना की दुनिया की दल्दल से निकल कर शराफत की दुनिया में कदब रखा एक नया नाम और एक नया चेहरा लेकर तक टासर इसके गैंग वालों को इस बात की खबर हो गई थी इसलिए पुरानी दुश्मनी निकालने के लिए उन्होंने इसे मार डाला नहीं पुर्वी ऐसा नहीं हुआ उसके गैंग के मेंबर तो उसकी मौत से तीन दिन पहले ही मर चुके था यह एक बार देखिए सर इसी को देखके पृत्वी और विनोट जेल में ठाके लगा रहे थे शायद इसी ख़बर ने उनके मूट को फ्रेश कर दिया जब थे इस पृत्वी के पिछले बारा सालों की जिंदगी का कोई तो राज है जो हमसे अभी चुपा हुआ है अभी चुपा हुआ है एक बार फिर से उसके परिवार वालों से जाकर मिलते हैं पृत्वी ने अपनी सारी दौलत और बदलापूर वाली जमीन आपके नाम पे कर दिया यह लिजी उसकी वसियत नहीं चाहिए मुझे प्रत्वी की पाप की कमाई का कुछ नहीं चाहिए देखो नीदी कानोनन तो अब यह सब कुछ तुमारा ही है अब इसके साथ क्या करना है इसका फैसला तुम खुद कर लो ठीक है आप एक ट्रस्ट बनवा दीजी समात से वाका शायद इससे प्रत्वी के पाप कुछ कम हो जाए सौरी आपको तकलिफ देने आया हूँ लेकिन मुझे बस कुछ सवालों के जवाब चाहिए आपसे प्रत्वी के बारे में ओके नीदी मैं चलता हूँ ठीक है प्रत्वी के पिछले बारा सालों के जिंदेगी के बारे में कुछ इंफरमेशन चाहिए क्या आपको पता है वो किसी क्रिमिनल गैंग से जुड़ा हूँ था गैंग? कैसी गैंग? क्या आप बच्चे को अंदर ले जा सकती है? नीदी जिस क्रिमिनल गैंग से प्रित्वी जुड़ा हूँ था वो लोग ड्रक्स का दंदा करते थे यह है एक पोटोडिस में यह है प्रित्वी यह प्रित्वी है? जी नई शकल के साथ साथ उन्होंने एक नई जिंदगी भी अपना ली थी प्रित्वी के साथ जो दो साथ ही है क्या आप उनको पैचानती है? जी नहीं जलो ठीक है कोई बात ने अचाए एक बात बता आ प्रित्वी के जिंदगी के पफले 12 सालों के बारे में कोई खास बात याद आती है तुम्हें या शायद प्रित्वी ने तुम्हें कुछ कहा हो, बताया हो हाँ, प्रित्वी ने एक बार मुझे कहा था कि उसने घर में कोई ऐसी चीज रखी है जो मेरे सारे सवालों का जवाब देगी कैसी चीज? जी मुझे नहीं पता घर में मुझे कभी ऐसा कुछ नहीं मिला इफ यू दो माइंड हमारी दो ओफिसेज आपकी घर की चाननी करेंगे चलेगा? जी एक श्रया टूंड़ को अच्छी तरह से शायद उस चीज मिल जाए यह ना? जा सर्थ आ? सर्थ, यह बॉक्स मिला है को रहे से? किया हुआ ये तो खुली नहीं रहा है तोड़ दू नहीं इस बॉक्स को मत तोड़ो क्यों बेटा कोई खास बात है इसके अंदर आप जानते हो एक मिनिट पृत्फी को पजल्स और क्रिप्टोग्राफिका काफी शोग था उन्होंने अक्षे को भी यादत लगा दी थी और ये खुल लिया ना ये तो कमाल हो गई अब तो बड़ी होश्यारों क्या ये कैसी चाबी ये इस चाबी से कौन सा तला खुलेगा ये तो एक पहली है हाँ शायद इसससा चाबी का राज इस चिट्टी में चुपाओ H L Q F S X R I Q P I L Z H B O K L F C D ये क्या है? क्यों बठा? क्या हो सकता है? कुछ पता है तूमें? अरे ये तो सीजर साइफर कोड है अरे माँ? सीजर साइफर क्या होता है? सीजर साइफर? मैं बताओ, Caesar Cipher Code, मतलब हर अक्षर को आगे आने वाले तीसरे अक्षर के साथ बदलना होता है, मतलब A बन जाता है D, राइट? अब आप तो मेरी तरह स्मार्ट हो? अच्छ श्रिया, बताओ, इसका असली मतलब क्या है? सब सब को टिया कोटी वी यूल्ट एस वाल्ट्स लो सी के आप लोकर अनो नूमबर 634 Qoty Walls Locker no. 634 Sir, यानि ये चाभी उस Locker की है आश्रया, ये चाभी उस Locker की है Locker no. 634 Qoty Walls Locker मैं भी गुना हूँ जब भी गभी तुमें ये चुत्ति मिले शेर छोड़ कर चले जाना ब्लांकमेल किया जा रहा था ये सारी गुना अपने सिर लेने के लिए हाँ सर और क्योंकि असले हुनी उस पर हमेशा नज़र अखे हुए था इसलिए अपने परिवार को कुछ नहीं बता था कुछ अपरोशे अपरोशे जाए अपरोशे अपरोशे परोशे अपरोशे अपरोशे नहीं बताए इसमें तो गोंगट डाल रखा है जरा देखें तो तेरा जान सा चेहरा तो ये सारा खेल तुम खेल रहते हैं अलोग पाबू जाने तो मुझे हैं जाने पूझे जब जाग तुम रख तुम रख तुम रख तुम रख तुम आलेको कहाँ जाने दे मैं एक स्टेट लेवल शाप चोटर हूँ मेरे सारे घून किया पृत्वी का, विजे का, विनोध का और उन लड़कियों का भी जिनका मुगदमा पृत्वी पे चल रहा है और बली का भकरा बनाया बीचारे पृत्वी को है न पृत्वी ने एक तिन शराब के नैशे में मुझे अपने अतीत के बारे में बताया कि वो एक ट्रक गैंग के साथ काम करता है और तुमने इस बात का फाइदा उठा लिया क्योंकि वो जानता था कि अगर उसके पुराने गैंग वाले उस तक पहुच गए तो ना सिर्फ उसे बलके उसके परिवार को भी मार देगे इसलिए अपने परिवार को बचाने के लिए प्रिथवी ने तुम्हारा कहा मान दिया मगर बाजी पलट गई जब प्रिथवी को पता चला कि उसके पुराने गैंग वाले मिम्बर्स मर चुके हैं वो अदालत में सब कुछ ससस बता देता और मैं पस जाता इसलिए मैंने प्रिथवी को भी मार दिया इतना सब होने के बाद भी उसने तुम्हें अपना वकील क्यों रखा क्योंकि वो नहीं जानता था कि मैं उसे ब्लाक मिल कर रहा है हमारे तो सिरफ फोन परी बात होती जी कभी सामने नहीं आया मैं उसके पिर तुमने प्रिथवी को मार और उसके खून में विजय को फसा दिया और फिर तुमने विजय को भी मारा एसे मारा जैसे लगे के विजय ने आत्मध्या की है विनोद को क्यों मारा तुम्हें? क्योंकि वो भी मेरे लिए एक कत्रा बन चुका था प्रिश्वीन अपनी सारी सच्चायों से बता दी थी इतने सारे खून की ये तुम्हें जब मुझरिमों को सजा दिलाने वाला एक वकील तरिंदा बन जाए तो उसे फांसी की सजा ही मिल ली चाहिए फांसी की सजा